हेलो दोस्तों, आज है 22 फरवरी। आज आप लोग का हिंदी का एग्ज़ाम था। मेरे पास हिंदी पेपर का Set-E का आंसर की है, आप मिला लीजिए और देखिए कि कितना क्वेश्चंस का आंसर सही होगा। तो चलिए आंसर को मिलाते हैं। तो ये है हिंदी पेपर और हिंदी का ये Set-E है। तो आप अभी मैं आंसर बताऊंगी, आप मिला लीजिएगा आपका कितना क्वेश्चन का आंसर सही होगा। तो पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन बी, और दूसरा प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मिट्टी से। तीसरा प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option B. Question number 4 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, और क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर होगा ऑप्शन सी। और सातवां नंबर प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी। आठवां नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। नौवां नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, और 10वां नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जनतंत्र का जन्म। और 11 नंबर प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन बी पराधीन। और 13 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, सॉरी 12 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। 13 नंबर प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी जो तालु है। और 14 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। 15 नंबर प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन डी जो तत्व है। 16 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी समूहवाचक। और 17 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए स्त्रीलिंग होगा। और 18 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 19 का उत्तर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 20 का जो उत्तर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन बी। 21 नंबर क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। 22 नंबर क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी जो तत्पुरुष समास है। अब क्वेश्चन नंबर 23 का जो सही उत्तर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन ए मिश्र वाक्य। 24 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा जो है दानव। और 25 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। 26 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो आप लोग मिला लीजिएगा आपका कितना सही हो रहा है। और ये जो मैं आंसर बता रही हूँ 100% सही है, तो आप लोग मिला लीजिएगा। 27 नंबर प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी, तो एक कार्य से दो लाभ होना। और 28 नंबर प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा इसका उत्तर होगा ऑप्शन बी। 19 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, सॉरी 29 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जो है तत्सम। और 30 नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी।
31 number प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जो है दंत। 32 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संयुक्त ध्वनि। और 33 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। 34 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। 35 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा। और 36 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी जो कि व्यक्तिवाचक है। और 37 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। 38 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जो कि कर्ता कारक है। और 39 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा जो कि तत्सम है। और 40 का हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। 41 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जो कि उदित है। और 42 का करेक्ट आंसर हो जाएगा, सॉरी 41 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और 42 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में क्या है, द्रव्यवाचक है। और 43 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो पित्त जोड़ अंबर है, पीताम्बर होगा। और 44 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जो कि वियोग है। 45 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अपादान कारक होगा। 46 का जो सही उत्तर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन बी कोलार और कर्नाटक। 47 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और 48 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी में क्या है, माँ है, आप लोग मिला लीजिएगा आंसर। और 49 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा। और 50 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी ये है नृत्यशाला की। और 51 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन डी होगा, गुरु अर्जुन देव ने। उसके बाद यहाँ आता है नंबर 52 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा राम नाम के बिना, जो ऑप्शन 1 है। और 53 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पठान राजवंश में। 54 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तो ये है ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। 55 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नाट्य। और 56 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में प्रेम घन की है, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और 57 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन बी। 58 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रामधारी सिंह दिनकर की। और 59 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संकीर्णता की ओर से। और 60 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जनतंत्र का जन्म। और 61 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जो कि रोन नदी है। और 62 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1 जनवरी वाला हो जाएगा। और 63 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन 2 में क्या है, संतु है। और 64 का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ ऑप्शन बी है।
65 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जो कि नए है। और 66 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। 67 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महात्मा गांधी का। और आगे कितना 68 का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ मिला लीजिएगा ऑप्शन डी। और 69 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन ए। और 70 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो कि है पिताजी। 71 नंबर क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन सी गुजरात के। और धरती कब तक घूमेगी कैसी कहानी है, यानी कि 72 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। और 73 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। 74 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तो ये है ऑप्शन सी। 75 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन डी जन्म से। 76 का करेक्ट आंसर हो जाएगा, 76 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी जो कि कमरे में बंद कर, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और 77 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा डॉक्टर से। 78 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए खलिहान में। और 79 का करेक्ट आंसर हो जाएगा, 79 का ऑप्शन बी होगा कैलाश की पत्नी राधा। और 80 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। 81 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, तो ये है निजवाचक। और 82 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा उसका होगा ऑप्शन बी, तो ये है ऑप्शन बी संख्यावाचक। और परिजन का जो उपसर्ग है यानी कि 83 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, तो परी होगा। और 84 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। 85 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तो ये है द्वंद्व समास होगा। और 86 नंबर क्वेश्चन का आंसर भी 86 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। और 87 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तो ये रहा बी मिश्र वाक्य। 88 नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी, तो ये है ऑप्शन बी। 89 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। और 90 नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी जो पट है।
और 91 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। 92 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। 93 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। 94 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। 95 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो देवनागरी है। और 96 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी में हजारी प्रसाद द्विवेदी है। और 97 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए जो कि रविवार है। और 98 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा। और 99 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी परंपरा का मूल्यांकन। और 100 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा उसका होगा ऑप्शन सी।